दोस्तों, अगर आप भी बकरे की आंतें खाते हैं तो ये खबर जानकर आपकी बोलती बंद हो सकती है। हो सकता है आप सदमे में आ जाएं, क्योंकि ना जाने आप कितने दिनों से इसको खा रहे हैं। दोस्तों, बकरे का मीट हर किसी के लिए अच्छा नहीं होता। बकरे के मीट में लगभग सब कुछ खाया जाता है, लेकिन बकरे के मांस में कई चीजें ऐसी होती हैं जिन्हें खाना मतलब अपनी मौत को दावत देने के बराबर है। आपको बता दें, आज हम आपको बकरे की आंत के बारे में बताने वाले हैं, जो कि इसके कई नाम हैं। जैसे कोई इसको बोटी का सालन कहता है तो कोई आंत पचौनी, वहीं इसको कई लोग होजरी के नाम से भी जानते हैं, लेकिन आम लोग इसे बकरे की आंतों के नाम से ही जानते हैं। लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिसे जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। अगर आप भी बकरे की आंतें खाते हैं तो ये खबर आपको जरूर झटका देगी। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, भले ही बकरे की आंतें देखने में बहुत गंदी लगती हैं और इसको साफ करने में काफी ज्यादा मेहनत भी लगती है, लेकिन क्या आपको पता है, जो लोग बकरे की आंतें खाते हैं तो वो लोग जल्दी बीमार नहीं पड़ते। बकरे की आंतें बहुत ज्यादा ही गर्म होती हैं, जिसके कारण शरीर को सर्दी नहीं लगती। जो लोग सर्दियों के मौसम में इसको खाते हैं तो इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। वहीं बकरे की आंतों में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आप बकरे का मांस खाएं। आपको बता दें, बकरे की आंतों में प्रोटीन बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है। वहीं जो लोग अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं और शरीर से बहुत ज्यादा ही कमजोर हैं, तो वो लोग बकरे की आंतें या फिर मांस खा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो लोग बकरे की आंतें नहीं खाते या फिर इसको लेते समय शर्माते हैं तो आप बिल्कुल गलत कर रहे हैं। इसको खाने से कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, बल्कि इसके फायदे ही फायदे हैं। तो दोस्तों, धन्यवाद।